अगर हम बात करें इंडिविजुअल चाइल्ड की, यानी व्यक्तिगत विकास की, बच्चे के व्यक्तिगत विकास की, तो फर्स्ट ऑप्शन है can be predicted accurately and absolutely by referring to the developmental milestones, यानी विकासात्मक प्रतिमानों को उद्धृत करके सटीकता से व पक्के तौर पर भविष्यवाणी की जा सकती है कि इस दिन, इस समय, इस क्षण बच्चा ये कर रहा होगा। तो ये तो भाई ईश्वर ही कर पाएंगे अगर वो साक्षात नीचे आ जाए या आप किसी भी फॉर्म में एग्जिस्ट करते हैं जैसे भी, तो वो वही वैसे ही हो सकता है। वो तो या तो मूवीज में हो सकता है या फिर वो भविष्यवाणी वैसे वाला सीन हो जाएगा। एग्जैक्ट नहीं कर सकते आप, कुछ हद तक प्रोडिक्ट कर सकते हैं आप किसको, विकास को, डेवलपमेंट को, कि बच्चे की हरकतों को देखते हुए कि भाई उसका ड्राइंग में अगर इंटरेस्ट है तो हो सकता है वो उस तरफ चला जाए। किसी की हाइट अगर बचपन में ही ज्यादा है तो वो उसकी हाइट ज्यादा रहेगी, ये प्रोडिक्शन आप अपना सकते हैं। किसी का म्यूजिक में इंटरेस्ट आप देख रहे हैं, बचपन बचपन से ही बच्चा डांस की तरफ बहुत ही ज्यादा इंक्लाइंड है, तो आप देख सकते हैं कि हाँ हो सकता है कि उस तरफ वो अच्छा कर पाए। लेकिन एक्यूरेटली तो कोई भी नहीं बता सकता, एक्यूरेटली किसे पता है क्या होना है, है ना। तो विकासात्मक और ये माइलस्टोन्स को ध्यान में रख करके कि माइलस्टोन्स क्या होते हैं, डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स या डेवलपमेंटल टास्क्स, जिनकी बात हैविंगहर्स्ट ने की थी कि इस एज में ये हो जाना चाहिए, ये हैं डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स या डेवलपमेंटल टास्क, है ना। जैसे कि 25 की हो गई हो, शादी नहीं हुई है, डेवलपमेंटल टास्क है एक तरह का, मजाक कर रही हूं मैं, ये डेवलपमेंटल टास्क नहीं है, ये सोशल टास्क है, सामाजिक भूमिका है या सामाजिक कार्य जैसी बात इसको हम मान सकते हैं, है ना। तो डेवलपमेंटल माइलस्टोन होते हैं कि भैया बच्चा इस क्लास में आ गया है या इस एज में है, मान लीजिए बच्चा छह साल का है तो अब तो वो खुद से ग्लास पकड़ के पानी पी लेना चाहिए ना उसको। ऐसी ही एक्टिविटीज एज के अनुसार जो जरूरी है कि बच्चा दो साल का हो गया, चलना नहीं सीख पा रहा है या खड़े नहीं हो, होना सीख पा रहा है, यानी वो डेवलपमेंटल टास्क पे खरा नहीं उतर पा रहा अपनी एज के अनुसार, ठीक है ना। बी ऑप्शन है can not be predicted at all, ये भी नहीं कह सकते कि बिल्कुल प्रेडिक्ट नहीं हो सकता, कुछ हद तक विकास का पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, है ना। अगर हम बात करें सी ऑप्शन की तो can be predicted somewhat but all children develop at different rates, ये बात बिल्कुल सभ्य बात है, सुसज्जित बात है, लॉजिकल बात है कि व्यक्तिगत विकास के लिए कुछ हद तक पूर्वानुमान लगाया जा सकता है, परंतु सभी बच्चों के विकास की दर अलग अलग होती है, यानी डिफरेंट होती है, जो दर है, जो रेट है वो डिफरेंट है हर एक बच्चे का। या इवन आप देखते हैं कि जरूरी नहीं है कि सेम रेट पर दो बच्चे हैं सेम टाइम पे पैदा हुए हैं और वो सेम तरीके से एक्ट करें या उनमें विकास की दर सेम हो, तो रेट is different, sequence या ऑर्डर सेम होता है, स्टेजेस सेम होंगी, यूनिवर्सल हैं स्टेजेस, लेकिन रेट में अंतर होगा। किसी बच्चे में कोई चीज जल्दी आ जाएगी, दांत जल्दी निकल जाएंगे, जल्दी खड़ा होना सीख जाएगा, किसी में कोई चीज थोड़ा लेट आएगी, तो रेट डिफरेंट होता है, इसलिए हम एक्यूरेटली प्रेडिक्ट नहीं कर सकते। क्या कर सकते हैं, टू सम एक्सटेंट हम कर सकते हैं, यानी कुछ हद तक पूर्वानुमान लगा सकते हैं। जरूरी नहीं है जिस बच्चे को आपने बचपन में देख कर कह दिया था ये साइंस में बहुत अच्छा साइंटिस्ट बनेगा और पता चले वो कल पत्ते खेलता हुआ पाया गया, है ना, तो ये क्या हुआ, प्रेडिक्ट नहीं कर पाए आप, कोई भी नहीं कर सकता पूरी तरह से तो hundred percent. Is disorderly and discontinuous, यानी कि अव्यवस्थित व असतत होता है, नहीं, ऑर्डरली होता है विकास और कॉन्टिन्यूअस होता है। तो ये जो डिस लगा दिया इन्होंने, इसी ने काम खराब कर दिया, ठीक है ना। हमें समझना है चीजों को, उत्तर तक पहुंचने का प्रयास करना है, उत्तर को जस्ट जानना नहीं है। समझ पा रहे हो ना, भावनाएं समझ रहे हो, देख रहे हो आजकल मैं किस जोन में हूं, ठीक है ना।
दर भिन्न होती है विकास की, बट अवस्थाएं सेम होती हैं। Which of the following statement is correct, यानी कौन सा कथन सही है, करेक्ट है, है ना, बताइए बताइएगा कौन सा कथन करेक्ट है। ठीक है, कुछ हद तक विकास का क्या लगा सकते हैं, अनुमान लगा सकते हैं। ऐसे तो आप कई लोग बाबाजी टाइप लोग भी आपको मिल जाएंगे जो कहते हैं अरे हमने तो कहा ही था, तो दो चार चीजों में से एक आध तो तुक्का भी लग जाता है, प्रोबेबिलिटी भी तो कोई चीज होती है, है ना। तो कौन सा कथन सही है ये देखना है। पहला ऑप्शन है डेवलपमेंट is not sequential, तो हमने पढ़ा है कि डेवलपमेंट क्रमबद्ध होता है, ये कह रहे हैं क्रमबद्ध नहीं होता है, तो ये तो गलत बात हो गई। सीक्वेंस है कि बच्चा प्री नेटल स्टेज में होगा, फिर इन्फेंसी में होगा, फिर अर्ली चाइल्डहुड, फिर लेटर चाइल्डहुड, फिर एडोलेसेंस, फिर अडल्टहुड, फिर ओल्ड एज। ये क्या एक सीक्वेंस है, पैटर्न है। तो ये बात तो गलत हो गई कि नहीं होता सीक्वेंस में, और हमें करेक्ट चाहिए answer. Development is disorderly, again dis नहीं होता, ऑर्डरली होता है, ये भी गलत हो गई। अव्यवस्थित नहीं होता, व्यवस्थित या सतत होता है। Development is a continuous process, ये बात सही है कि ये वूम टू टूम चलेगा, लाइफ लॉन्ग चलने वाली प्रक्रिया है, कभी भी रुकती नहीं है, है ना। डिके भी इवन इसी का पार्ट है, तो विकास एक सतत प्रक्रिया है। C option is the right answer. Development developmental milestones are not influenced by the cultural context, ऐसा नहीं है। अभी जैसा कि मैंने आपको एक ऑप्शन दिया या एक बात कही कि भैया इतने साल की हो गई हो अभी तक शादी नहीं की, ये कल्चर का प्रभाव है। अदरवाइज मतलब डेवलपमेंटल माइलस्टोन्स पे कल्चर का प्रभाव पड़ता है, इवन डेवलपमेंट पे भी कल्चर का प्रभाव पड़ता है। तो C option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर थ्री पर। Children learns the knowledge, skills, values, customs of the society by, यानी बच्चे अपने समाज के बारे में ज्ञान, मतलब समाज में क्या चीजें चल रही हैं, क्या होती हैं, उसके बारे में ज्ञान, रहने का तरीका, मूल्य किन चीजों को सही और किन चीजों को गलत माना जाता है, क्या रीति रिवाज हैं जो फॉलो किए जाते हैं, ये सब कैसे सीखते हैं, कहाँ से सीखते हैं, बताइएगा फटाफट से, कहाँ से सीखते हैं, कैसे सीखते हैं, किससे सीखते हैं, जल्दी बताइए। नहीं मेरे को कोई शेर वेर याद आ गया, रहने दो। नेबरहुड की जब हम बात कर रहे हैं, हाँ बिल्कुल नेबरहुड से क्या स्किल्स हैं, वैल्यूज हैं, कस्टम्स हैं, नॉलेज है, आप सीखते हैं। रिलीजन जो धर्म है उससे आप पढ़ते हैं, जानते हैं, फॉलो करते हैं, क्या वैल्यूज हैं, क्या कस्टम्स हैं, स्कूल से भी आप सीखते हैं, और पीयर ग्रुप जिन लोगों के साथ आप रहते हैं उनसे भी आप सीखते हैं। यानी चारों ही संस्थाएं ऐसी हैं जिनसे आपका सोशलाइजेशन होता है, यानी समाजीकरण की प्रक्रिया होती है, जिसमें आप कैसे समाज में तौर तरीके क्या है रहने के, ये सारी चीजें आप सीखते हैं। ठीक है ना। क्वेश्चन नंबर फोर देखिएगा। अगर हम बात करें एज पर जीन पियाजे's थियरी, यानी पियाजे की थियरी के अनुसार, सिद्धांत के अनुसार, adaptation involves two complementary activities. ये क्वेश्चन पुराने समय से, प्राचीन काल से सीटेट में आता रहा है और मुझे लगता है भविष्य में भी आता रहेगा, क्योंकि इस टॉपिक को दुनिया में कोई बदल नहीं सकता। ठीक, तो पियाजे के अनुसार अनुकूलन में किन दो मूल प्रक्रियाओं का समा समायोजन कह लीजिए, समाहित होती हैं, कौन सी दो मूल प्रक्रियाएं, बताइएगा फटाफट से। अगर हम बात करें अडेप्टेशन की, तो टू कॉम्प्लीमेंट्री चीजें अडेप्टेशन के अंदर कौन सी है?
तो आपको पता होना चाहिए अडेप्टेशन में एकोमोडेशन एंड एसिमिलेशन दोनों आते हैं। ये पियाजे की थियरी अगर आपने यूट्यूब पे भी की है तो मैंने बताया हुआ है, समायोजन व समावेशन दोनों इसका हिस्सा है, ठीक है ना। मतलब आप एसिमुलेट करेंगे, कुछ ऐड करेंगे, मॉडिफाई करेंगे, चेंज करेंगे, मैनिपुलेट करेंगे, वो एकोमोडेशन का पार्ट है, है ना। पुराने में कुछ चेंज करना, एडजस्ट करना, मैनिपुलेट करना, ये सब समायोजन, और कुछ नया जोड़ना समावेशन, और ये दोनों मिलकर के अडेप्टेशन यानी अनुकूलन में आते हैं, ठीक है ना। इतनी बात क्लियर है, बाकी बातों का यहाँ कोई भी तात्पर्य नहीं है, ठीक नहीं है वो कॉम्बिनेशन, है ना। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर फाइव पर। पियाजे से एक और क्वेश्चन आपके सामने प्रस्तुत है। पियाजे क्या कह रहे हैं जरा जान लीजिए, देखिएगा एक बार। अगर हम बात करें पियाजे की तो ये कह रहे हैं according to Jean पियाजे at which stage of cognitive development do children gain the ability to arrange items along qualitative dimensions, यानी आइटम्स को अरेंज करने की क्षमता क्वालिटेटिवली यानी उनके गुणों के आधार पर, साइज के आधार पर ही नहीं सिर्फ, such as length and weight, मतलब अलग अलग गुण के आधार पे, लेंथ भी वेट भी, उनका ध्यान रखते हुए एक सीक्वेंस में लगा पा रहे हैं बच्चे, यानी ऑर्डर सीख रहे हैं, यानी क्लासिफिकेशन सीख रहे हैं। Yet have difficulty in dealing with mental operations that involve abstract concepts, लेकिन उनको अमूर्त संक्रियात्मक अवस्था या अमूर्त संक्रियात्मक संप्रत्यों को लागू करने में दिक्कत होती है। मतलब क्या हुआ, सिंपल बात है, एब्स्ट्रैक्ट की दिक्कत कहाँ होती है, कॉन्क्रीट में होती है, कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में, इसीलिए कॉन्क्रीट कहते हैं इसको। तो हम कहेंगे क्लासिफिकेशन यानी वर्गीकरण का गुण तो आ गया है बच्चे में, लेकिन अभी अमूर्त चीजें जो उसके सामने नहीं है, जिनको वो टच और फील नहीं कर सकता, उनके बारे में वो ज्यादा नहीं बता पाता, है ना। अगर उससे हम पूछें कि इस बॉटल का कलर या इस बॉटल के बारे में विशेषता बताओ तो वो बता देगा, इसको समझ भी लेगा। ऐसे एग्जाम्पल्स जिनमें चीजें उसके सामने प्रस्तुत हों या पिक्चर्स दिखाई गई हों उनको समझ जाएगा। लेकिन अगर हम उसको कहें कि जेंडर इक्वालिटी की बात पे सोचो तो उसके लिए वो चीज भारी हो सकती है। तो सात से ग्यारह फॉर्मल ऑपरेशनल में एब्स्ट्रैक्ट चीजें भी आ जाती हैं। ये कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज वो स्टेज है जहां बच्चे में पहली बार लॉजिक आता है, है ना, पहली बार लॉजिक आता है। कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज, मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, इसके बारे में दो तीन चीजें हैं जिस जो आप ध्यान रखेंगे। मैं सीसीएस यूनिवर्सिटी है ना चौधरी चरण सिंह, उससे याद रख सकते हो आप। क्लासिफिकेशन इसी स्टेज में आता है, वर्गीकरण, बच्चा चीजों की एबिलिटीज के आधार पे वर्गीकृत करने लग जाएगा। कंजर्वेशन, संरक्षण की जो संप्रत्य है, संरक्षण का जो क्षमता है संरक्षण की, वो भी आ जाती है। और सीरिएशन, सीरीज में लगाना, असेंडिंग डिसेंडिंग ऑर्डर, ठीक है, ये सीसीएस की जो क्षमता है वो यहीं आती है कॉन्क्रीट ऑपरेशनल में। खैर अब हम आगे बढ़ेंगे और ये पहली बार कॉन्क्रीट चीजों को लेकर के लॉजिक आता है, यानी तर्क जब आता है पहली बार मूर्त चीजों के बारे में, वो इसी स्टेज में आता है, इसी स्टेज में तर्क आता है। देखिएगा अगर हम बात करें क्वेश्चन नंबर सिक्स की, in the theory proposed by Lev Vygotsky, Vygotsky के थियरी के अनुसार प्राइवेट स्पीच, जिसको हम निज वाक कहते हैं, व्यक्तिगत वाक कहते हैं, इसका क्या मतलब है? ये तीन से छह वर्ष की उम्र में होता है एक तो, है ना, three to six years of age में प्राइवेट स्पीच, निज वाक, जिसको ईगोसेंट्रिक स्पीच पियाजे ने कहा है।
देखिएगा, पहला ऑप्शन है helps the child to regulate her thinking, यानी बच्चे को अपनी चिंतन, अपनी सोच को विनियमित करने में मदद करता है, यानी बच्चा अपनी थॉट को डायरेक्शन दे पाएगा खुद से ही बातें कर करके। मतलब जब मैं बात कर रही हूँ कि यार हिमांशी ये ऐसे नहीं ऐसे करना था, मतलब मैं गाइड कर रही हूँ खुद को, ठीक है। तो प्याजे वाइगोत्स्की के अनुसार private speech guide self regulation का काम करती है, सेल्फ डायरेक्शन का काम करती है, है ना। गाइड करने का काम करेगा, बच्चा अपने ही थिंकिंग को दिशा दे पाएगा खुद से ही बातें करके। जब बच्चा खुद से बोल बोल के बातें करे तीन से छह वर्ष की उम्र में तो वो प्राइवेट स्पीच कहलाती है, और पियाजे के अनुसार उसी को हम ईगोसेंट्रिक स्पीच कह रहे हैं। पियाजे ने अच्छी बात नहीं माना या महत्व नहीं दिया, बट वाइगोत्स्की ने उसको इंपॉर्टेंट माना है, तो ये बात तो सही हो गई। बी ऑप्शन है is a hindrance in the child's thinking, भैया ये रुकावट नहीं है, ये तो हेल्पफुल है बच्चे की थॉट को बेहतर बनाने में, तो ये तो गलत हो गई बात। सी ऑप्शन है shows egocentrism of the child, यानी बच्चा आत्मकेंद्रित है। अगर पियाजे लिखा होता क्वेश्चन में तब तो हम ये बात मान लेते, लेकिन अभी वाइगोत्स्की के कॉन्टेक्स्ट में क्वेश्चन पूछा है। डी ऑप्शन है decreases as the child is presented with more challenging tasks, ऐसा नहीं है, अगर मोर चैलेंजिंग टास्क भी आएगा बच्चे के सामने तब भी वो खुद से बात करके खुद को ही दिशा देगा। क्या समझे, समझे कि नहीं बताइए। चलिए आगे बढ़ते हैं। तो अकॉर्डिंग टू लेव वाइगोत्स्की, थोड़े पुराने वीडियोस भी देख लिया करो कभी, हैं? देखो एक बार, लेव वाइगोत्स्की एक्सपेक्टेशंस दुख का कारण है, समझ पा रहे हो। लेव वाइगोत्स्की के अनुसार शिक्षक बच्चों के अधिगम में किस प्रकार मदद कर सकते हैं, है ना। शिक्षक जो है वो बच्चों के अधिगम में किस प्रकार मदद कर सकते हैं बताइएगा। प्रोवाइडिंग एप्रोप्रिएट रिवॉर्ड्स, उपयुक्त इनाम दे करके, लो मेरे बच्चे इनाम ले लो, है नहीं चल पाएगा काम, ठीक, इनाम लंबा नहीं चलेगा, एक टाइम के बाद सिर्फ एक्सटर्नल चीजों में ही फंस के रह जाएगा बच्चा, अंदर से सीखने की इच्छा उसकी खत्म हो जाएगी अगर आप अवार्ड रिवॉर्ड रिवॉर्ड ही करते रहेंगे तो। कभी कभार चल जाता है, हमेशा नहीं। लाइक शेयर करना अगर आप भूल गए हो तो कर दीजिएगा। गिविंग स्ट्रिक्ट पनिशमेंट, पनिशमेंट देने को आरटीई ने साफ साफ मना कर दिया, आप बच्चे को आंखें नहीं दिखा सकते, आप बच्चे को मुर्गा या मुर्गी नहीं बना सकते, तो कोई दंड आप नहीं दे सकते, कॉर्पोरल पनिशमेंट बैन है। अगर हम बात करें changing the nature and quality of support, यानी आपका जो नेचर है, जिस तरह का सपोर्ट आप दे रहे हैं और जो क्वालिटी है उस सपोर्ट की, यानी उस मदद की, उसको चेंज कर दीजिए जैसी बच्चे की नीड हो उसके अकॉर्डिंग। ये बात बिल्कुल सही है। अगर आपको सीडीपी में ज्यादा दिक्कत हो रही है तो मैं वहां फोकस करूंगी, आपको कहीं और दिक्कत हो रही है तो मैं वहां फोकस करूंगी। अपनी नीड, जो अपना वे है, नेचर है और क्वालिटी है मदद की, वो चेंज कर दूंगी एज अ टीचर। तो ये बात तो सही है। डी ऑप्शन है making them copy all the answers from a black board, ये तो रट्टाफिकेशन है, रोट लर्निंग है कि सारे आंसर वो बेचारे कॉपी कर लें और तब मिटा दो आप उनको और फिर रट के वो वापस पेपर में लिख जाएं, तो ये तो खिचड़ी बन जाएगी, जैसे सिस्टम चला आ रहा था वैसे ही चलेगा। सी ऑप्शन हो गया। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। Pooja tells her friend that we should follow class rules as the teacher will not allow us to play, यानी पूजा कह रही है भैया पनिशमेंट से बचना है तो आज्ञा का पालन कर लो चुपचाप से, बाकी सही गलत का हमें पता नहीं है। बात तो ठीक है, अच्छी तो नहीं बनना, पूजा ने यहाँ तारीफ की रिक्वायरमेंट तो नहीं रखी कि मुझे अच्छा बनना है टीचर के सामने, ऐसा तो कुछ नहीं कहा पूजा ने, ठीक है ना बात। फिर अगर हम बात करें सी ऑप्शन की तो authority and social order maintaining orientation, ऐसा भी उन्होंने नहीं कहा कि समाज में नियम बने रहें इसलिए हमें पालन करना चाहिए, एक व्यक्ति तोड़ेगा तो सब तोड़ेंगे, ऐसा भी कुछ नहीं कहा। पूजा को घंटा फर्क नहीं पड़ता व्यक्तियों से, पूजा को अपने खेलने से फर्क पड़ रहा है, ठीक है ना। यूनिवर्सल एथिकल प्रिंसिपल, ये तो नेक्स्ट लेवल की बात हो गई, सिक्स लेवल की बात हो गई। तो ओबीडियंस एंड पनिशमेंट, आज्ञा पालन एवं दंड। और खेलने की बात कर रहा है मतलब बच्चा छोटा होगा तो छोटी एज में ही ये काम करती है, सबसे पहली स्टेज है। आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर नाइन पर। क्वेश्चन नंबर नाइन पढ़िएगा, थोड़ा ध्यान से पढ़िएगा। क्वेश्चन नंबर नाइन कहता है which of the following is not correct as per Howard Gardner. लिखा हुआ है not correct, ध्यान से पढ़िएगा, not correct और हावर्ड गार्डनर, ये दो वर्ड दिमाग में हाईलाइट कर लीजिएगा। कौन सा एक वाक्य सही नहीं है हावर्ड गार्डनर के अनुसार, जिन्होंने बहुबुद्धि का सिद्धांत दिया है multiple intelligence frames of mind नाम की पुस्तक में। सीटेट के नोट्स जल्दी मिलेंगे रिया, मुझे इस वीकेंड का टाइम और दे दो, पता नहीं लगता एक हफ्ते से दूसरा हफ्ता कब आ जाता है, कितनी सारी चीजें होती रहती हैं। मैं जल्दी दे दूंगी आपको नोट्स। मैं सोच रही हूँ अनाउंस भी कर दे सीटेट तो थोड़ा और मजा आ जाए, बट they दूंगी। Intelligence is a fixed and stable trait, क्या गार्डनर ऐसा कहते हैं? जब भी आपने मेरे साथ गार्डनर डिस्कस किया होगा, मैंने पहली बात यही बताई होगी कि गार्डनर ये मानते हैं कि इंटेलिजेंस कोई सिंगल एंटिटी नहीं है, कोई एक तत्व बुद्धि नहीं हो सकता, कोई एक चीज बुद्धि नहीं हो सकती कि आप मैथ्स में इंटेलिजेंट हैं तो आप इंटेलिजेंट हो गए। ये कह रहे हैं मल्टीपल टाइप्स की इंटेलिजेंस हो सकती है। तो ये ये नहीं कहते कि फिक्स्ड है और स्टेबल है, ये बात गार्डनर नहीं कहते, और जो नहीं कहते वही सही है, क्योंकि पूछा ही गलत था इसलिए गलत ही सही है। तो फर्स्ट ऑप्शन सही है। बी ऑप्शन है intelligence can be nurtured and grown, ये तो मानेंगे Gardner. Intelligence is of several kinds rather than dominated by a general factor, ये भी बात है। Intelligence can not be tied to a single domain, यही तो कह रहे हैं वो कि सिंगल एंटिटी नहीं है बुद्धि, कोई मल्टीपल प्रकार की हो सकती है, लोग अलग अलग प्रकार में इंटेलिजेंट हो सकते हैं, कोई म्यूजिक में अच्छा होगा, कोई भाषा में अच्छा होगा, कोई बॉडीली काइनेस्थेटिकली अच्छा होगा, यानी स्पोर्ट्स में अच्छा होगा। तो A option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर टेन पर। मजा आ रहा है डिस्कशन में, बहुत मजा आ रहा है, बस आप लोग जिस संख्या में आते हैं उस संख्या में अपनी प्रेजेंस नहीं बता पाते हैं लाइक शेयर करके। इन चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन, यानी एक बाल केंद्रित कक्षा में, बाल केंद्रित कक्षा वो है जहां बच्चा सेंटर में है, जहां पर बच्चा सेंटर में है, भगवान है बच्चा, है ना, मतलब बच्चे के अनुसार चीजें होंगी। तो अगर हम बात करें यहाँ पर तो चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन वो है जहां बच्चा सेंटर में है। तो फर्स्ट ऑप्शन है the teacher does not play any role. इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि टीचर का कोई रोल नहीं होता। टीचर क्या है, सुविधादाता है, एक फैसिलिटेटर है, ऐसा नहीं है कि टीचर का कोई रोल नहीं है चाइल्ड सेंटर्ड में। The teacher play active role while the teacher का रोल एक गार्डनर के जैसा है। जैसे जब आप एक पौधे को लगाते हैं तो उसका ध्यान रखते हैं, जब जरूरत होती है उसको सॉइल देते हैं अच्छी, अगर कुछ एक्स्ट्रा चीजें हो जाएं तो उन वीड्स को निकालते हैं, अगर आ, उसको पानी की जरूरत है पानी देंगे, धूप की जरूरत है धूप देंगे। टीचर का वो वाला काम है, है ना, फैसिलिटेट करने का। The teacher play active role while the students are passive. बच्चे को पैसिव नहीं रख सकते आप, बच्चे को निष्क्रिय नहीं रख सकते। बच्चा और टीचर दोनों एक्टिव होने चाहिए, बेहतर तो ये होगा, लेकिन बच्चे का एक्टिव होना तो सबसे ज्यादा जरूरी है, मैंडेटरी है। The students are active while the teacher is passive.
ये भी बेकार बात हो गई, भैया टीचर को पैसिव रख के क्या कर लोगे। तो डी ऑप्शन है teacher and students are both active, ये बेस्ट है और हमें बेस्ट ऑप्शन चूज करना होता है। कई बार ऐसा लग सकता है आपको चारों ऑप्शन अच्छे लग रहे हैं और चारों सही भी हो सकते हैं पेडागॉजी के केस में, बट कोई एक बेस्ट होगा जो क्वेश्चन के अकॉर्डिंग जा रहा होगा, है ना। तो teacher and students are both active, ठीक है ना। अगेन वही एग्जाम्पल जो आपको बहुत पसंद है, जब आप लाइफ पार्टनर चूज करते हैं आप अपने लिए बेस्ट चाहते हैं, मीडियोकर पे नहीं काम चलाएंगे आप अपना। हो सकता है कोई मीडियोकर आपके लिए बेस्ट हो, तो उसी तरह से जिस तरह का क्वेश्चन है उसके हिसाब से जो बेस्ट है वो आंसर करना है। तो बच्चे और टीचर दोनों एक्टिव होते हैं क्वेश्चन नंबर टेन के अनुसार। चाइल्ड सेंटर्ड यानी बाल केंद्रित शिक्षा, जिसपे बात प्रोग्रेसिव एजुकेशन, प्रगतिशील शिक्षा, learning by doing, John Dewey's की बात भी कर रहे हैं। अगर हम बात करें आपके फ्रेडरिक फ्रॉबेल से लेके मॉन्टेसरी तक, सब चाइल्ड सेंटर्ड एजुकेशन की पैरवी करते हैं। फर्स्ट ऑप्शन आपके सामने मतलब क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर इलेवन, और एक तो कथन दिया हुआ है असर्टिव और रीजन दिया हुआ है यानी इसका तर्क दिया है, यानी एक तो है कथन, इसको पढ़ना है, फिर इस कथन का तर्क क्या है उसको पढ़ना है। दोनों सही हैं, दोनों में से कोई एक सही है या दोनों गलत हैं, ये संभावनाएं होती हैं, तो उसको ध्यान में रखना है। असर्शन है in the classrooms boys have the potential to perform much better than the girls in mathematics and science, यानी कक्षाओं में लड़के गणित व विज्ञान में लड़कियों से कहीं बेहतर प्रदर्शन करने की क्षमता रखते हैं। मतलब ये कहा गया है, ये स्टेटमेंट दिया है कि लड़के तो अच्छे होते हैं गणित और साइंस में लड़कियों से। आज ही हम जेंडर का टॉपिक कर रहे थे और यूट्यूब पे भी आपने देखा होगा, मैंने पहले कराया है। ये बात बिल्कुल सिरे से गलत है, ऐसा कोई भी ये फैक्ट नहीं है कि लड़के अच्छे होंगे गणित में और साइंस में। अगर हैं तो इसका मतलब उनको एनवायरनमेंट ज्यादा अच्छा दिया गया है या कोई और रीजन हो सकता है, इंडिविजुअल डिफरेंस का मामला हो सकता है, पर्सनल प्रेफरेंस का मामला हो सकता है। जरूरी नहीं है, इसका मतलब ये नहीं है कि लड़कियां सारी खराब हैं गणित में, नहीं तो हम शकुंतला देवी का नाम नहीं सुनते, मूवी भी बनी है उन पर, देख लीजिएगा कभी। आर फॉर रीजन, यानी इसका रीजन क्या दे रहे हैं, सुनिए जरा। भाई हर किसी का तो अपना रीजन ही होता है ना, जो इंसान गलत भी कर रहा है उसकी भी अपनी रीजनिंग है, चोरी करने वाले की भी रीजनिंग होगी अपने पास रखी हुई। तो रीजन की अगर हम बात करें तो रीजन है mathematical reasoning and scientific ability come naturally to boys than girls, कि भैया लड़कों में लड़कियों की अपेक्षा गणितीय तर्क व वैज्ञानिक क्षमताएं सहज रूप से मौजूद होती है, नेचुरली, भगवान की देन। ऐसा नहीं होता है ना, कोई भगवान की देन नहीं होती, ठीक। ये इंटरेस्ट का मामला है और एनवायरमेंट का मामला है, तो ये दोनों ही बातें बिल्कुल सिरे से नकारेंगे हम इनको। और अगर आप नहीं नकारेंगे तो नंबर तो आपको मिलेगा ही नहीं, वैसे भी आप जीवन में खराब स्थिति में जाएंगे। तो both A and R are false, दोनों ही बातें गलत हैं, ना तो ये स्टेटमेंट सही है ना इसका रीजन सही है, ठीक। तो D option is the right answer. अगर दोनों में से कोई एक भी सही होता तो हम बाकी ऑप्शंस के साथ जाते। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व देखिएगा, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी 2020, राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 किस पर बल देती है? इस पर मैं एक कंप्लीट वीडियो एक घंटे से ज्यादा का बना चुकी हूँ, वो सेशन यूट्यूब पर भी है, तो आप उसको देख लीजिए एक बार। नेशनल एजुकेशन पॉलिसी एनईपी किस चीज पर जोर देती है? बच्चे की भलाई पे ही देगी, ऐसा तो है नहीं कुछ अगेंस्ट चली जाएगी बच्चे के। तो फ्लेक्सिबिलिटी ऑफ द करिकुलम, हाँ अच्छी बात है, लचीलापन होना चाहिए करिकुलम में, फ्लेक्सिबिलिटी होनी चाहिए। स्टैंडर्डाइजेशन के जमाने जा चुके हैं, स्टैंडर्डाइजेशन यानी मानकीकृत, मानकीकृत नहीं, हमें डिफरेंशिएटेड चाहिए जिसमें हम बच्चे को ध्यान में रख सकें, उसके इंडिविजुअल डिफरेंसेस को ध्यान में रख सकें। स्टैंडर्डाइजेशन में क्या होता है, मानकीकरण के चक्कर में हम बच्चे की व्यक्तिगत विभिन्नताओं को भूल जाते हैं, ये भूल जाते हैं कि बच्चे अलग अलग ढंग से सीख सकते हैं। हम सबके लिए एक ही जैसा पेपर बनाते हैं और सबको एक ही डंडे से हाँकने का प्रयास करते हैं, तो ये तो गड़बड़ है। पाठ्य पुस्तकों का गैर संदर्भीकरण यानी डीकॉन्टेक्चुअलाइजेशन ऑफ टेक्स्ट बुक्स, यानी ऐसी टेक्स्ट बुक लिख दो जिससे बच्चा कनेक्ट ही ना करे, जो बच्चे के जीवन से दूर दूर तक संबंधित ना हो, है ना। बच्चा दिल्ली से है और आप केरला की बात कर रहे हैं, है ना, या फिर चलो केरला तक तो फिर भी ठीक था, वो जान जाएगा कि वहां क्या चल रहा था, लेकिन बच्चे के एनवायरनमेंट से रिलेटेड कुछ है ही नहीं, वो कनेक्ट ही नहीं कर पाता खुद को, तो प्रॉब्लम है। इसीलिए हम अलग अलग राज्य की अलग अलग चीजों के आप देखते हैं, अगर ईवीएस भी पढ़ेंगे तो उसमें तरह तरह की कहानियां हैं जिससे उसमें डाइवर्सिटी है, ताकि कॉन्टेक्स्ट से जुड़े वो अलग अलग बच्चों के। रोट मेमोराइजेशन पे तो रटने पे फोकस नहीं करना, मीनिंगफुल लर्निंग, अर्थ निर्माण पे फोकस करना है जो उसके जीवन से जुड़े। तो flexibility of the curriculum is the right answer. पाठ्यचर्या का लचीलापन, यानी अलग अलग तरह की एक्टिविटीज हो, अलग अलग बच्चों के इंटरेस्ट, एप्टीट्यूड, एटीट्यूड को ध्यान में रखा जाए, तो A option is the right answer. वैसे भी जीवन में फ्लेक्सिबिलिटी फ्लेक्सिबिलिटी से काम चलेगा, रिजिडिटी से नहीं चलेगा। कठोर नहीं होना, नहीं तो टूट जाएंगे आप, है ना, सुना होगा आपने वो लक्कड़, फ्लेक्सिबिलिटी से जीवन चल जाएगा। अच्छा, तो ट्वेल्थ का A, the focus assessment should be on, यानी मूल्यांकन का केंद्र जो है वो क्या होना चाहिए, आकलन का केंद्र क्या होना चाहिए, सेंटर में किसको रखें जब आप बच्चे को टेस्ट करें, तो सिंपल सी बात ये कही है, बताइएगा। पहला ऑप्शन है reflecting what all the learners can not do, यानी अधिगम करता क्या नहीं कर सकता इसका चित्रण करना, क्या नहीं कर सकता पे फोकस करेंगे आप, रिफ्लेक्ट सिर्फ इस चीज पे करेंगे क्या नहीं कर सकता बच्चा, कैसे कर सकता है, क्या कर सकता है, पोटेंशियल पे फोकस करना है हमें। बी ऑप्शन है specifying the performance of the learners in comparison to the others in class. अगर आप दूसरे बच्चों से बच्चे को कंपेयर करेंगे तो ये उसके लिए नकारात्मक साबित होगा। आप बच्चे की आज की परफॉर्मेंस को उसकी कल की परफॉर्मेंस से कंपेयर कीजिए कि बेटा तुम दो महीने पहले ऐसे थे, आज ऐसे हो, अच्छे हुए हो तो बहुत अच्छी बात है, और अच्छे बनो, नहीं हुए हो तो तुमको अपने आप से इंस्पायर होने की जरूरत है, ठीक है ना। Labelling the child into a normative category, यानी बच्चे को आप लेबल नहीं कर सकते, उस पर ठप्पा नहीं लगा सकते, कोई नहीं होते आप उस पर ठप्पा लगाने वाले, हर बच्चा अलग है। Detailing what and how the learner has been learning, ये जरूरी है। आप आकलन इसलिए कर रहे हैं, आप बच्चे को जांच इसलिए रहे हैं कि आप ये देख पाए कि बच्चा क्या और कैसे सीखता है, ताकि उसको आप और अच्छा सिखा पाए और मजेदार सिखा पाए आप उसको, है ना, उसके पोटेंशियल के अकॉर्डिंग उसको आगे लेकर के जा पाए। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन देखिएगा, which of the following character uh, characterize a socio constructivist classroom that uh, that caters to the need of individual children? यानी निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प एक सामाजिक रचनावादी कक्षा कक्ष में जिसमें बच्चों की व्यक्तिगत जरूरतों का ध्यान रखा जाता है, यानी ये एक तरह से आइडियलिस्टिक क्लासरूम है, आइडियल क्लासरूम है, आइडियलिस्टिक नहीं कहेंगे, आइडियल है, मतलब ऐसा हम चाहते हैं कि हर क्लासरूम ऐसा हो। कैसा? जहां पे बच्चे सामाजिक रचनावादी दृष्टि से सीख रहे हो, बच्चे ग्रुप्स में सीख रहे हो, एक दूसरे की इंडिविजुअल नीड का ध्यान रखा जाए, बच्चों की अलग अलग ढंग से सिखाया जा रहा हो।
इस केस में कौन सा ऑप्शन सही है? फिक्स्ड सीटिंग अरेंजमेंट, यानी बच्चा एक जगह से हिल भी नहीं सकता, तो ये तो कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम नहीं हुआ। रचनावाद तो बच्चा एक्टिव होगा ना क्लासरूम में, ठीक है ना चरणजीत। फिर आता है B option, teacher giving only instructions and expecting the children to be totally obedient. अब ये तो टीचर सेंटर्ड क्लासरूम हो गए दोनों ही। चाइल्ड सेंटर्ड कौन सा होगा? एक तो देखो रचनावाद में जिसपे एनसीएफ भी बेस्ड है आपका, एनसीएफ जो है नेशनल करिकुलम फ्रेमवर्क, राष्ट्रीय पाठ्यचर्या की रूपरेखा 2005, किस पे बेस्ड है? कंस्ट्रक्टिविज्म पर, रचनावाद पर। और रचनावाद ये कहता है कि बच्चे का एक्टिव होना जरूरी है, बच्चे का कंस्ट्रक्टिव होना, नाम से ही लिखा हुआ कंस्ट्रक्टिविज्म यानी रचनावाद, बच्चा रचना करेगा, ज्ञान का सृजन करने की क्षमता बच्चे में है, ऐसा पियाजे वाइगोत्स्की दोनों मानेंगे। तो ये बात भी गलत हो गई। मेमोराइजेशन तो मतलब रटने पे फोकस कर दिया आपने, बच्चा जहां एक्टिव होगा वो बेस्ट ऑप्शन है। Children discussing while working in groups, यानी बच्चों का आपस में चर्चा करते हुए समूह में कार्य करना, इससे पता चलेगा कि जो क्लासरूम है वो सोशियो कंस्ट्रक्टिविस्ट क्लासरूम है, बच्चे एक्टिविटी कर रहे हैं और समाज, समाज का मतलब क्या है बच्चों के लिए ग्रुप में सीख रहे हैं, ठीक है ना। तो D option is the best answer over here. आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर 15 पर चलेंगे। क्वेश्चन नंबर 15 क्या कहता है जरा समझेंगे, मजे लेके क्वेश्चंस करेंगे, कोई जल्दबाजी नहीं है। क्वेश्चन नंबर 15 देखिएगा, which of the following is an appropriate question to assess critical thinking. देखो क्रिटिकल थिंकिंग क्या है, नेशनल एजुकेशन पॉलिसी कहती है कि हमें बच्चों में 21वीं शताब्दी के कौशल विकसित करने हैं, यानी ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी स्किल्स बच्चों में डेवलप करनी है। कौन सी है वो? वो चाहे डिजिटल लिटरेसी हो, चाहे वो क्रिटिकल थिंकिंग हो, क्रिएटिविटी हो, डिसीजन मेकिंग हो, ये सारी चीजें। क्रिटिकल थिंकिंग क्या है? जस्ट मान ना लेना, बच्चों को अपने दिमाग को लगाने देना, लॉजिक को विकसित करना उसके। तो पहला ऑप्शन अगर हम देखें कि आपको ये देखना है कि बच्चा आलोचनात्मक चिंतन उसके अंदर को बढ़ावा दे पा रहे हैं आप या नहीं दे पा रहे हैं, मतलब उसको सोचने पे मजबूर कर पा रहे हैं या नहीं कर पा रहे हैं, इन शॉर्ट बात ये है, ठीक। तो आपको 325 में 48 जुड़वाने को कहा गया, तो ये तो सिंपल जो आपने सीखा है उसको अप्लाई कर दिया, इसमें कहां आपके चिंतन पे जोर पड़ा। अगर आपको आता है एडिशन तो आप जोड़ देंगे, नहीं तो नहीं। फिर है ये क्लोज्ड एंडेड है, ये मुक्त उत्तर नहीं है, ओपन एंडेड नहीं है। क्लोज एंडेड क्वेश्चन से दूर ले जाकर के हमें ओपन एंडेड क्वेश्चन करने होते हैं अगर हम क्रिटिकल थिंकिंग की बात कर रहे हैं तो। बी ऑप्शन है, in which year was the child marriage restraint act passed, यानी अगर हम बाल विवाह प्रतिबंधन अधिनियम की बात कर रहे हैं तो किस साल आया था, तो जिसको याद होगा वो बता देगा, इसमें कौन सा उसने अपनी रिसर्च थोड़े ना लगाई है कुछ, तो ये भी मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है। डिफाइन द टर्म रेसिप्रेशन, अगर आप रेसिप्रेशन को डिफाइन करने की बात कर रहे हैं तो अगेन ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, उसको याद होगा तो बता देगा, उसने खुद तो बनाया नहीं है रेस्पिरेशन। डी ऑप्शन है analyse the various reason of pollution in your city and think of various measures to reduce the pollution. वैसे भी तीनों ऑप्शन कट चुके थे तो सिर्फ डी ही बचा था, या अभी भी किसी को डाउट था कि और इसको भी चेक कर लें, भाई तीन नहीं थे तो फोर्थ ही होगा, ठीक। तो अपने शहर में प्रदूषण के विभिन्न कारणों का विश्लेषण कीजिए और प्रदूषण करने के विभिन्न उपाय सोचिए। प्रदूषण करने के, प्रदूषण को दूर करने के, रिड्यूस करने के, कम करने के, है ना। ये या तो हमारे टाइपिस्ट जी का कमाल है या फिर आपके सीटेट ने ही, सीबीएसई ने ही गलत दे दिया होगा, दोनों में से एक हो सकता है।
ठीक है ना। तो प्रदूषण कम करने के उपाय सोचे बच्चा और क्या रीजंस हो सकते हैं जिसकी वजह से पॉल्यूशन होता है, तो बच्चे को सोचना पड़ेगा, अरे मेरे पिताजी भी अकेले जाते हैं गाड़ी में पॉल्यूशन फैलाते हुए, है ना, उनको बस में भेजूंगा कल से, तो वो बता, बताएगा ऐसा कुछ कुछ, ठीक है ना। तो बच्चे की सोच जागृत होगी, वो क्रिटिकली अलग अलग ढंग से सोचेगा एक पॉइंट पर। क्वेश्चन नंबर 16 देखिएगा, ओपन एंडेड क्लासरूम हो जाएगी। क्वेश्चन नंबर 16 कहता है which of the following depicts a culture of inclusion in schools, यानी समावेशन को, समावेशन की संस्कृति को बढ़ावा कौन सा ऑप्शन देता है। समावेशन क्या है भाई, जैसे मदर नेचर ने हम सबको एक साथ रखा हुआ है, बारिश होती है सबके लिए एक जैसी होगी, सूरज निकलेगा सबके लिए धूप एक जैसी होगी अगर आप बाहर खड़े हुए हैं तो, है ना, और हवा चलेगी तो सबके लिए चलेगी। उसी तरह से जब एजुकेशन है तो वो सबके लिए होनी चाहिए, चाहे किसी को देखने में समस्या हो, चलने में समस्या हो, कुछ करने में समस्या हो, हर एक बच्चे के लिए इंक्लूजन हो, समावेशन हो, हर बच्चे को हम समावेशित कर पाए, उसकी नीड के अकॉर्डिंग सिखा पाए, ठीक है ना। तो अगर हम बात करें फर्स्ट ऑप्शन की, तो differentiated assessments are promoted to meet students needs, यानी विद्यार्थियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए विभेदी आकलन को बढ़ावा दिया जाता है। बात तो सही है कि आप डिफरेंट डिफरेंट तरीके से असेस कर लो बच्चों को, फिर भी देखते हैं। Diversity and varied perspectives are discouraged, भैया डिस्करेज नहीं एनकरेज करना है, हतोत्साहित नहीं प्रोत्साहित करना है विभिन्नता को। कई लोग जो लोग जल्दबाजी में होते हैं और प्रैक्टिस कम करके गए होते हैं, वो क्या करेंगे, उन्होंने बड़ा diversity and varied perspectives, wow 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 कितना पॉजिटिव बात चल रही है, है ना, विभिन्नता और विविध परिप्रेक्ष्यों की बात हो रही है। यहाँ लिखा हुआ है हतोत्साहित, लिखा होना चाहिए था प्रोत्साहित, तो जल्दबाजी में आपका एक नंबर बिल्कुल प्यार से चला जाएगा और ऐसे ही एक एक नंबर कई कई नंबर प्यार से चले जाएंगे। तो इतने प्यार से नंबर नहीं देके आने, लेके आने हैं वहां से। Only few students feel welcomed and valued in the school, यानी कुछ ही बच्चों को अपना सा महसूस हो, उनको लगे हमारा स्कूल है, हमें तो टीचर प्यार करती है, तो कुछ ही बच्चों के साथ होगा तो ये तो पार्शियलिटी हो गई, सबको होना चाहिए ऐसा कंफर्टेबल फील। डी ऑप्शन है students are divided into fixed groups as per their abilities, ये सबसे खराब है कि आप बच्चों की क्षमता के आधार पर क्षमता समूहन कर दें, है ना, क्या कर दें, क्षमता समूहन कर दें कि भैया अच्छा तुम फर्स्ट आने वाले बच्चे हो 90% लाते हो एक ग्रुप में, अच्छा तुम्हारा आईक्यू कितना है एक ग्रुप में, ये ग्रुप्स में बांटने से क्या होगा, गड़बड़ हो जाएगी। इंक्लूसिविटी का मतलब है हर तरह के डिफरेंट डिफरेंट बच्चे, यूनिटी इन डाइवर्सिटी की बात होगी, विभिन्नता में एकता की बात होगी। तो विद्यार्थियों की जरूरतों को पूरा करने के लिए विभेदी आकलन, यानी डिफरेंट डिफरेंट बच्चों को डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप असेस कर रहे हो। जो बच्चा सुन नहीं सकता उसको आप ये थोड़ी कहोगे कि मेरे को सुना करके तुम बताओ या बोल करके बताओ मुझे कुछ, है ना, तो डिफरेंट तरीके से जैसी नीड होगी वैसे। ये option is the right answer. भी क्वेश्चन नंबर 17 देखिएगा, in a class comprising of culturally diverse students, यानी एक ऐसी क्लास जहां सांस्कृतिक विभिन्नता हो, अलग अलग संस्कृति के लोग या बच्चे इन्वॉल्व हो। Which of the following should be avoided by a teacher, यानी इनमें से कौन सी एक चीज को अवॉइड किया जाना चाहिए एक टीचर के, टीचर को कौन सी चीज से बचना चाहिए ऐसी क्लास में जहां डाइवर्सिटी वाले बच्चे हों, अलग अलग संस्कृति वाले बच्चे हों, बताइए जरा।
क्या नहीं करना चाहिए, इन शॉर्ट अवॉइडेड का मतलब है क्या नहीं करना चाहिए टीचर को। नॉट वाला क्वेश्चन है, थ्री इडियट की तरह ऐसे कान एकदम खड़े करके ध्यान से आंसर करेंगे। क्वेश्चन आसान होते हैं ऐसे, बट फंसा देते हैं आपको, एक नंबर प्यार से चला जाएगा और प्यार से नंबर हम देंगे नहीं, लड़ेंगे नंबर के लिए, अंत तक लड़ेंगे, है ना, अपनी आखिरी सांस तक, अपनी आखिरी श्वास तक लड़ेंगे। मूवीज में ऐसे ही होता है ना। देखिएगा ए ऑप्शन देखिएगा, bringing examples from diverse cultures in the discussion. ये बात तो अच्छी बात है कि आप विविध संस्कृतियों के उदाहरण चर्चा में लेकर के आएंगे ताकि अलग-अलग संस्कृति वाले बच्चे जुड़ सकें, क्योंकि आपकी क्लास में अलग-अलग संस्कृति वाले बच्चे एग्जिस्ट करते हैं। बहुत प्यारी बात है। बी ऑप्शन है developing curriculum and teaching style suitable to dominant culture. ये गड़बड़ है। प्रभावी संस्कृति के लिए उपयुक्त पाठ्यक्रम और शिक्षण शैली का विकसित करना, ये गलत है कि आपको लग रहा है कि ये कल्चर डोमिनेंट है इस जगह पे जहां मेरा स्कूल है, तो इस कल्चर के लिए ही मैं अच्छे मेथड्स बनाऊं, तो ये तो बायसनेस हो जाएगी, ये गलत हो जाएगा। लेकिन क्योंकि ये गलत है इसीलिए सही है, क्योंकि पूछा ही गलत था, है ना। ऊपर वाला बिल्कुल प्यारा उत्तर था, बहुत ही अच्छी बात कही गई थी कि डाइवर्स लर्नर ये वो, बट उत्तर के अनुसार ठीक नहीं था, व्यक्ति अच्छा था, आपके लिए अच्छा नहीं था, ऐसा ही हुआ। सी ऑप्शन पे आते हैं, encouraging students to share unique features of their culture, यानी विद्यार्थियों को अपनी संस्कृति की अनूठी विशेषताओं को साझा करने के लिए प्रोत्साहित करना। ये तो अच्छी बात है, बच्चों को अच्छा महसूस होगा जब वो अपने कल्चर के बारे में बताएगा तो, ठीक है ना। फिर आएंगे डी ऑप्शन पे, promoting a culture of respect and acceptance among students, यानी विद्यार्थियों के बीच सम्मान और स्वीकृति की संस्कृति को बढ़ावा देना, कि हर किसी की संस्कृति को, दूसरे बच्चों के कल्चर को भी आपको रिस्पेक्ट करनी है, ये आप बच्चों को मैसेज दें। अब आपने इस क्वेश्चन से दो चीजें सीखी, एक तो ये कि क्या कर, नहीं करना है कल्चरली डाइवर्स क्लासरूम में, है ना, कि वहां आपको ये नहीं करना है कि कुछ ही बच्चों के कल्चर को इंपॉर्टेंस देनी है और बाकी के बच्चों को इंपॉर्टेंस नहीं देनी है उनके कल्चर को, अगर उनका कल्चर उतना मशहूर या डोमिनेंट नहीं है तो। पहली बात तो हमने ये सीखी। बाकी तीन बातें हमने ये सीखी दूसरे सेक्शन में कि एक तो हमें अलग-अलग कल्चर के एग्जाम्पल्स देने हैं एक कल्चरली रिच एनवायरनमेंट में। भाई नॉट हटा के भी तो क्वेश्चन पूछा जा सकता है, तो उस केस में आपको पता हो कि डाइवर्स कल्चर से एग्जाम्पल्स आपको लेकर के आने हैं, विविध प्रकार के उदाहरण आपको देने हैं बच्चे को। दूसरी चीज क्या हो, एनकरेज करना है जो भी अच्छी बातें हैं हर एक कल्चर में उस चीज को। तीसरी चीज क्या है, हर एक कल्चर की रिस्पेक्ट करना है बच्चे को, ये सिखाना है। जैसे हम शुरुआत में बोलते हैं गुड इवनिंग एवरीवन, और सभी को गुड इवनिंग, नमस्कार, राम राम, सत श्री अकाल, अस्सलाम वालेकुम, what you feel connected with. ये क्या है, ये रिस्पेक्ट है हर एक कल्चर की, जो मैं कोशिश करने की आ, अपनी बात के थ्रू, अपने थ्रू कन्वे करने की कोशिश कर रही हूँ, ठीक है ना। तो ये सिंपल बात हो गई। B option is the right answer. आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर 18 पर। Which of the following directly affects learners ability to read, interpret and understand letter and words? मतलब क्या हुआ, निम्नलिखित में से किससे विद्यार्थी की अक्षरों और शब्दों को पढ़ने, उनकी व्याख्या करने और उन्हें समझने की क्षमता सीधे प्रभावित होती है। मतलब आपकी पढ़ने की जो एबिलिटी है, चीजों को समझने की जो एबिलिटी है, इंटरप्रेट करने की जो एबिलिटी है, वो डायरेक्टली प्रभावित, यानी इन शॉर्ट रीडिंग की एबिलिटी, डिसलेक्सिया, याद कीजिए तारे जमीन पर ईशान अवस्थी, डिसलेक्सिया। ऐसा बच्चा वॉज को 100 पढ़ सकता है, बी को डी पढ़ सकता है, है ना, 6 को 9 पढ़ सकता है, गॉड को डॉग पढ़ सकता है, है ना, और क्या हो सकता है, इस तरह की बहुत सारी चीजें रिवर्स में पढ़ सकता है। बेसिकली वो रिवर्स वाली प्रॉब्लम इसमें होती है, वर्ड्स को लेटर्स को इंटरप्रेट करने में उसको दिक्कत होगी। डिस्ग्राफिया जो है वो लेखन वैफल्य है, राइटिंग से रिलेटेड होता, अगर यही बात राइटिंग की होती तो हम इसके साथ जाते, अगर मैथ्स की होती तो हम डिस्कैलकुलिया कह देते क्योंकि कैलकुलेशन की बात है। तो ये वाचन वैफल्य या पठन वैफल्य कहते हैं इसको, डिसलेक्सिया को। गति समन्वयन कौशल होता है डिस्फेजिया, इसमें आपको कॉम्प्रिहेंड करने या भाषा को यूज करने, बोलने में भी दिक्कत हो सकती है। ठीक, तो C option is the right answer. आगे बढ़ेंगे और जीवन में आगे बढ़ना बहुत जरूरी होता है, इसलिए हम आगे बढ़ेंगे। क्वेश्चन नंबर 19 देखिएगा। क्वेश्चन नंबर 19 क्या है समझते हैं। क्वेश्चन नंबर 19 है to ensure successful inclusion of students with locomotor disability. एक प्रॉब्लम होती है जिसको हम कहते हैं लोकोमोटर डिसेबिलिटी, यानी हड्डियों से या जोड़ों से रिलेटेड प्रॉब्लम है, बच्चे को चलने फिरने में, मूव करने में, मोटर एक्टिविटीज करने में दिक्कत होगी। तो ऐसे बच्चे को अगर आप चाहते हैं क्लास में सक्सेसफुली इंक्लूड हो तो आपको क्या करना चाहिए। नाहिदा धन्यवाद, आपने कहा एनर्जेटिक सेशन, मैं अपनी एनर्जी को वापस लाने की पूरी कोशिश कर रही हूँ। जीवन में उतार चढ़ाव चलते रहते हैं। स्पीड में पढ़ाइए मैम, अजमल इतनी स्पीड में पढ़ा देंगे किसी ने सोचा नहीं होगा, है ना। स्पीड में तो मैं बहुत तेज पढ़ा सकती हूँ, ये बात आप सब इस बात से अवगत हैं, बट ऐसी कौन सी ट्रेन छूट रही है यार, थोड़ा सा नॉर्मल चल लेते हैं। और वैसे इतना बोलना पड़ता है पेडागॉजी में, इतने इतने रामायणें हैं, मतलब रामायण तो कोई शब्द नहीं होता होगा, रामायण है, उसमें भी मैं बिल्कुल ससम्मान ये बात कह रही हूँ, रामायण को बिल्कुल भी खराब नहीं बता रही हूँ, बस ये बता रही हूँ कि एक बड़ा ग्रंथ है रामायण, नहीं तो कई लोग इस बात को भी दिल पे ले जाएंगे। देखिएगा एक बार, मैंने खुद बचपन में बहुत पढ़ी है, देखी भी है। To ensure successful inclusion of students with locomotor disability, यानी गतिक दिव्यांगता, यानी चलने फिरने से रिलेटेड जिनको भी दिव्यांगता है उनको आप कैसे, अच्छा कुछ और पूछा है भाई, to ensure successful inclusion of students with locomotor disabilities it is important to avoid. पूछा है गतिक दिव्यांगता वाले विद्यार्थियों का सफल समावेशन सुनिश्चित करने के लिए निम्न में से किससे बचना महत्वपूर्ण है, मतलब क्या नहीं करना है, नॉट वाला क्वेश्चन हो गया ये, है ना। अवॉइड लिखा था ना, 65% लोग ए कह रहे थे, अभी तो पता लगेगा, मैं तो पता नहीं है पहले से आंसर देखती हूँ अभी। अवॉइड यानी किस चीज से बचना है उन बच्चों के साथ डील करने में जिनको चलने फिरने में दिक्कत है। पहला ऑप्शन है allocating classrooms, library and labs on the top floor. कमाल कर दियो पांडे जी, आज तो आप दिल खुश हो गया, मतलब मतलब मुझे उम्मीद नहीं थी कि आप ये सही उत्तर दोगे। आपको समय मिल गया ना, इन्होंने पोल दिया नहीं टाइम पे, और तब तक आपको शक हो गया होगा मेरी शक्ल देख के। देखिएगा तो ऊपरी मंजिल पर कक्षाओं, पुस्तकालय और प्रयोगशालाओं का आवंटन नहीं करेंगे। भाई जिन बच्चों को चलने फिरने में दिक्कत है, बैसाखी से आ रहे हैं या आप व्हील चेयर से आ रहे हैं या और कोई दिक्कत है उनको चलने फिरने में, मूव करने में, तो उन बच्चों की class first floor, second floor या अठारहवीं मंजिल पे थोड़े ना रखोगे अगर होती है स्कूल में तो, है ना, आप रखोगे ग्राउंड फ्लोर पे। इस चीज से आप बचोगे। बहुत बढ़िया, तालियां बजा दीजिए अपने लिए। मम्मी से कहिएगा लड्डू लेके आए आपके लिए। विद्यालय के सभी क्षेत्रों को रैंप और लिफ्टों से समतल करना, यानी levelling of all areas of school with ramps and lifts. ये बात सही है कि जितना हो सके स्कूल के जितने भी एरिया हैं वहां पे रैंप्स बनवाई जाएं जिससे कि बच्चा जा सके, अगर वो सीढ़ी नहीं भी चढ़ सकता तो रैंप का इस्तेमाल करे या लिफ्ट का इस्तेमाल करे, ये बात सही है। इससे ये एक तरह से आपका इंक्लूसिव एजुकेशन का एक आरपीडब्ल्यूडी एक्ट कहता भी है कि हमें पब्लिक जितने भी प्लेसेस हैं उनको एक तरह से डिसेबिलिटी फ्री करना है कि हर कोई जा सके वहां पे, चाहे वो मेट्रो हो, चाहे वो हॉस्पिटल्स हो, चाहे वो स्कूल्स हो। Making adaptations as per students requirements, ये बात भी सही है, जैसी बच्चों को नीड हो उसके हिसाब से आप अपने अडेप्टेशन कर लीजिए। Reasonable accommodation in seating arrangement, यानी कि सही से आप उचित व्यवस्था करें बच्चों के बैठने की, ये बात भी सही है। अब बात क्या सही नहीं है, बात सिर्फ ए ही सही नहीं है। Which of the following is not an identifying characteristic of student with creativity, यानी वो बच्चा जो कुछ नया ओरिजिनल करने की क्षमता रखता है उसकी कौन सी विशेषता नहीं है, बताइएगा फटाफट से बताइएगा। निम्नलिखित में से कौन सी सृजनात्मक विद्यार्थी की पहचान संबंधी विशेषता नहीं है? ये नहीं है वाले क्वेश्चंस पे थोड़ा सा ध्यान से आंसर करना होता है, ऐसे कान खड़े कर लेने होते हैं और थोड़ा चौकन्ना होकर के जवाब देना होता है। तो क्रिएटिविटी का लक्षण हायर ऑर्डर प्रॉब्लम सॉल्विंग, हाँ भाई उच्च क्रम समस्या समाधान, अलग अलग सी मुश्किल मुश्किल समस्याएं भी बच्चा सॉल्व कर देगा। फिर आता है कन्वर्जेंट थिंकिंग, ये जस्ट ऑपोजिट है, क्रिएटिविटी का दुश्मन है कन्वर्जेंट थिंकिंग होना। अपसारी चिंतक है अगर कोई बच्चा तो वो वो क्रिएटिव नहीं होगा, वो इंटेलिजेंट हो सकता है बट वो क्रिएटिव तो कतई ही नहीं होगा, है ना। तो ये इंटेलिजेंस से जोड़ा है किसने, जेपी गिलफर्ड ने, किसको, अभिसारी चिंतन को। और जेपी गिलफर्ड ने ही क्रिएटिविटी से जोड़ा है डाइवर्जेंट थिंकिंग को, यानी बिखरती हुई सोच, अलग अलग दिशाओं में सोच, बिखरती नहीं दिशाओं में सोच। नोवल इनोवेशन, कुछ नया, एडिशन एडिसन की तरह बल्ब बनाएंगे, बिल्कुल सही बात है, नवाचारी प्रयोग है। स्ट्रॉन्ग सेंस ऑफ क्यूरियोसिटी, यानी जिज्ञासा की प्रबल भावना, बहुत क्यूरियस होते हैं, कुछ नया मिल जाए, कुछ डिफरेंट, हर चीज पे क्वेश्चन पूछेंगे। तो तीनों बातें सही हैं बट बी गलत है, और जो गलत है वही सही है क्योंकि पूछा ही गलत था। चलिए खैर आगे बढ़ेंगे क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट पर। अभी दस क्वेश्चन और रहते हैं बट हमें मजे इतने आ रहे हैं, हम क्या करें, एंजॉय करेंगे क्लास को। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फर्स्ट है, in order to facilitate long term remembrance, यानी आप चाहते हैं बच्चे आपको भूले ना, याद रहें, है ना, आप दिलो दिमाग में ताजा रहें किसी के, तो क्या करेंगे आप? ऑफ अ पर्टिकुलर कंटेंट, यानी किसी एक कंटेंट की बात हो रही है, कोई एक कंटेंट आपके दिमाग में हमेशा रहे। Which of the following strategy should be avoided by a teacher, है ना। लोग ऐसे करते हैं ना, बर्थडेज पे या प्रपोजल्स पे, शादी पे, ऐसा करेंगे को, कोई जिंदगी भर ना भूले, ऐसा कुछ बनाएंगे, ऐसा कुछ सरप्राइज देंगे। तो लेकिन वो सरप्राइज देते हुए आपको क्या अवॉइड करना है, सिंपल बात ये पूछिए घुमा फिरा के, है ना, कि किसी विशेष विषय वस्तु को आप चाहते हैं कोई चीज इंपॉर्टेंट है, कोई चीज अच्छी है, तो बच्चे के दिमाग में लंबे समय तक रहनी चाहिए, तो उस चीज के लिए आप किस चीज से बचेंगे, कौन सी रणनीति का पालन नहीं करेंगे, बताइएगा फटाफट से, क्या नहीं करेंगे फटाफट से बताइएगा।
अप्लाइंग निमोनिक्स, निमोनिक्स तो अच्छा तरीका होता है, ये जो हम और आप, मतलब मैं और आप बहुत बार डिस्कस करते हैं, मैं आपको बताती ही हूँ। निमोनिक सिंपल तरीका, ये भी निमोनिक है। ये जो सीसीएस मैंने आपको बताया था कि कंजर्वेशन, क्लासिफिकेशन और सीरिएशन का जो गुण है वो क्या है, निमोनिक है एक, ठीक। तो निमोनिक से याद रहता है, ये मेमोरी की स्ट्रेटजी है। ये तो अच्छी बात हो गई, हमें तो बुरी बात ढूंढनी है जिसको अवॉइड करना हो, है ना। मेकिंग ऑर्गेनाइजेशनल चार्ट्स, अगर आप प्रॉपर फ्लो चार्ट वगैरह बना रहे हैं तब भी लंबे समय तक याद रहेगी कोई बात, कोई कंटेंट, कोई सामग्री। प्रेजेंटिंग डिसजॉइंटेड वर्ड्स, अगर आप डिसकनेक्टेड चीजें लगा देंगे तो याद नहीं रहेगी। असंबद्ध शब्द प्रस्तुत करना ये गलत बात है, क्योंकि आपस में कोई कनेक्शन नहीं है चीजों का, याद ही नहीं कर पा रहे। भाई सीसीएस से आपको याद है क्योंकि मैंने आपको चौधरी चरण सिंह यूनिवर्सिटी का एक कॉन्टेक्स्ट दे दिया, मतलब एक कॉन्टेक्स्ट होना चाहिए, डिसजॉइंटेड नहीं होने चाहिए जिनका आपस में कोई संबंध ही ना हो, चीजें कनेक्ट होनी चाहिए एक दूसरे से। यूजिंग इमेजरी, इमेज से तो याद रहती हैं चीजें। 65% लोग तो विजुअल लर्नर्स हैं जिनको देख के अच्छा सीखने में समझ आता है। तो सी ऑप्शन गलत है और वही सही है क्योंकि पूछा ही गलत है।